नमस्कार दोस्तों, मैं विकास विश्वकर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का SSC maker पर। आप सभी अच्छे हैं सब? आप अपनी पढ़ाई को आराम से पढ़िएगा और ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। माइंड फ्रेश करके ही पढ़ोगे तो ज़्यादा बेस्ट तरीके से चीज़ें समझ में आती हैं। हिंदी के महत्वपूर्ण टॉपिक की अगर बात किया जाए तो आपको जो भी अभी तक जितने भी चीज़ों को आपने पढ़ा, कुछ नंबर को गेन करने के लिए अपने आप में एक चैप्टर खुद बन जाता है जिसका नाम स्वयं का एक नाम हो जाता है तत्सम और तद्भव। आप सभी बचपन में बहुत कहानी की तरह इसे पढ़े होंगे। आज इस पे हम विस्तार रूप से बात करेंगे और कुछ चीजों को संक्षेप में भी बताने का कोशिश करेंगे। समझते हुए चलना है क्योंकि आपको ये हर एक एग्जाम में दो से तीन नंबर देकर चला जाता है। कई एग्जाम में एक नंबर दे देता है तो कहीं में तीन दे देता है। कौन? तत्सम और आपका तद्भव। तो यहां पर एक लिखा लिख देते हैं, आपकी जो क्लासेस चलेंगी वह तत्सम होगा और सेकंड की तरफ आपका तद्भव बन के आ जाएगा। यह महत्वपूर्ण होता है, इसे पढ़ना जरूरी है। बात को भी समझेंगे, परिभाषा को भी समझेंगे कि तत्सम है क्या, तद्भव क्या है, और तत्सम से तद्भव भी बनाने का आपको सरल तरीका बताएंगे। करना कुछ नहीं है, धैर्य से आपको पढ़ाई पढ़ना है, लगन से पढ़ना है। हिंदी को एक बार पढ़ना है, वो भी अच्छे से पढ़ना है, तो क्यों ना बेस्ट तरीके से पढ़ा जाए। चलिए हम बात करते हैं अपने तत्सम और तद्भव पे कि वो चीजें क्या हैं, कैसी हैं, कहां से उत्पन्न हुई और क्या जरूरत ही पड़ गया। अगर मैं यहां पर बात करूं आपसे जो एक परिभाषा के तौर पर बन के आया हुआ है या कई प्रकार का रूप बन के आया है या आकार की तरफ से बन के आया है, और उसको, उस, उसके कुछ उदाहरण भी होंगे, कुछ एग्जाम्पल भी होंगे, हमें उसे भी अच्छे तरीके से समझते हुए चलना है।
पहले अगर यहां पर देखेंगे तो हम तद्भव और तत्सम से तत्सम को पहले उठा लेते हैं, क्योंकि तद्भव कहीं ना कहीं अपने आप में सरल रूप दे देता है, तत्सम थोड़ा सा मुसीबत सामना करना पड़ता है, थोड़ी सी मुसीबत का सामना करना पड़ता है किससे? तत्सम से। लेकिन आज के बाद आपको जरा सा भी कोई भी परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। यहां पर एक अच्छा परिभाषा दिया हुआ है, वो भी तत्सम। तत्सम शब्द की परिभाषा यहां पर दर्शाई गई है और आपको करना क्या है, चीजों को पेन के साथ और मेरी जुबान के साथ रहना है। कभी जीवन काल में उतना समस्या नहीं आता है जितना आप सोचते हैं। ठीक है, बातों पे ध्यान देंगे कि ये आपको ना कई प्रकार से चीजें हैं। तत्सम का मतलब भी बता दूंगा शॉर्ट तरीके से, लेकिन डिटेल्स में भी चीजों को जानना जरूरी होता है। क्यों? क्योंकि ऊपर की चीजें तो आपको पता है, लेकिन अंदर क्या है उसका जानकारी होना चाहिए, क्योंकि अंदर की चीजें अधिकांशतर लोगों को पता होता है, लेकिन कुछ और चीजों में इसमें पढ़ाई में आपको डीपली थोड़ा सा जाना पड़ेगा जब आप चीजों को साधारण और विस्तार रूप से पढ़ रहे होंगे। है क्या मूल भाषा संस्कृत के, मूल भाषा संस्कृत के, ये मोस्ट है। संस्कृत यहां पर जरूरी है, इसे याद करना भी, इसे परिभाषा बनाना सिखाएंगे आपको कि वे शब्द हैं जो हिंदी भाषा में, किसमें, आप सभी के हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? आपका जब परिभाषा बनता है तत्सम का तो ये पूछा जाता है ज्यों के त्यों, ये ये जरूरी है, ये इसको याद करना। प्रयुक्त होते हैं उन्हें तत्सम कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? तत्सम कहते हैं। कहने का मतलब भी बताऊंगा, उसके लिए आप परेशान नहीं होंगे। बस बात अभी तक मुझे इतना ही समझ में आया है कि संस्कृत के कुछ ऐसे शब्द हैं, हम उन्हें बिना किसी का बदलाव या बिना किसी के परिवर्तन किए उसे ज्यों का त्यों हम लिखते हैं, क्या कहलाएगा? जाहिर सी बातें हैं कि वह आपका तत्सम ही कहलाएगा। और यहां पर अगर आप देखेंगे तत्सम शब्द, ये जो आपका तत् है ना, ये जो आपके बीच में यहां पर तत् लिखा हुआ है, एवं सम, तत् एवं आपको ध्यान देना है, सम के योग से बना हुआ शब्द, जहां तत् का ही अर्थ कुछ होता है, साथ साथ यहां पर आपको सम का भी अर्थ होता है, जैसे तत् का अलग अर्थ होगा, सम का अलग। जरा देखते हैं तत् और सम का मतलब क्या है जिसे तत्सम बना हुआ है। तत् का अर्थ है उसके, क्या उसके, तथा सम का अर्थ है समान। किसका? सम का अर्थ है सर, सम का अर्थ है समान। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो आराम से लिख सकते हैं, तत् मतलब उसके और सम का मतलब होता है समान होता है। क्या कहलाएगा? तत्सम कहलाएगा। अतः एक चीज ध्यान देना, तत्सम शब्द का शाब्दिक अर्थ उसके संस्कृत समान होता है। किसके? संस्कृत समान होता है। अब देखो परिभाषा ये आपका हो गया, तत् का मतलब पता चल गया भाई उसके, सम का मतलब हो गया समान। क्या मिलके बना? तत्सम बना। और तत्सम का नियम कानून यह कह रहा था, मूल भाषा संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों, या हम कह सकते हैं देखो संस्कृत का ऐसा ही कुछ शब्द है जिसे ज्यों का त्यों आप उन्हें हिंदी में कहें, लिख दें या आप उन्हें बोल दें, क्या कहलाएगा? तत्सम कहलाएगा। एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, अगर यहां पर जैसे जो लिखा हुआ है तो इसका भी बड़ा एक एग्जाम्पल है मेरे पास। अगर मैं आपको कई बार, मैं एक बार देखा था नहीं, हजार बार देखा हूं, अगर जो आप लोग आम कहते हैं मगर उसको आप जो भी कहें आम कहें, लेकिन आम अगर लिख दिया जाए तो जरा सा भी दिक्कत नहीं है, जरा सा भी दिक्कत नहीं है आपके इस आम में। और आम्र क्या बन जाएगा? यह आपका तत्सम बन जाएगा। और फिर अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपसे कहा जाता है कि सर और क्या होता है, तो कृषक होता है। आपसे अगर कोई देखा जाए यहां पर तो कृषक यहां पर क्या आ जाता है, ये भी अपने आप में तत्सम बन जाता है। कृषक का अर्थ भैया किसी को पता नहीं है, तद्भव बनाना है, हिंदी में अगर आप कहना चाहते हैं तो किसान कहते हैं। अभी हम पढ़ रहे हैं तत्सम। अगर और आग, अगर आप आगे चलेंगे तो अगर कर्ण को भैया, कर्ण अगर यहां पर लिखेंगे तो इस कर्ण को भी लिखा जा सकता है, जरा सा दिक्कत वाली बात नहीं है, कर्ण भी लिखा जा सकता है। कर्ण क्या है? एक तत्सम है। और भी चीजें हो सकती हैं, जैसे कि अगर मेरी इच्छा है दिल में कि मैं उत्साह ले लूं, ग्राम ले लूं, ले सकते हैं आप। मेरे मन में है उत्साह, तो आप यहां पर कहीं ना कहीं एक उत्साह को ले लीजिए। ये ऐसे शब्द हैं जो तत्सम है। उत्साह होता है जैसे, इच्छा है थोड़ी सी ग्राम लिखने की तो ग्राम लिख लीजिए। अगर इच्छा थोड़ी सी और है चंद्र लिखने का तो चंद्र लिख दीजिए, जिसे आप चांद कहते हैं। कहने का मतलब बस इतना ही था कि संस्कृत के कुछ ऐसे शब्द हैं जिन्हें में जरा सा बदलाव नहीं होता, चाहे आप उन्हें बोलते हैं और चाहे वह स्वयं आप उसे लिखते हैं, जरा सा परिवर्तन नहीं होता। इसलिए लिखा गया था कि ज्यों का त्यों लिखा जाए। तत्सम का यही नियम कानून है और आपको जरूर पता होना, तत् मतलब उसके सम का मतलब समान होना चाहिए, तत्सम कहलाता है। ये चीज थे जो आपको चीजें पूर्णतः समझ में आ गई होंगी। और चीजें आप ले सकते हैं, जैसे कि आप कहते हैं, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर मेरे मन में आ गया कि मैं कहीं कर्ण अगर आप ले लिए हैं तो चक्र ले लूं क्या, तो चक्र भी लिया जा सकता है। अंक होता है, अंक भी ले लीजिए, जरा सा दिक्कत नहीं है। ये वो चीजें हैं जो तत्सम के अंतर्गत आती हैं। कहने का मतलब साहब इतना ही था कि बस जो जो कुछ चीज आपको संस्कृत में दिखी सब क्या कहला दी, सब के सब कहला दिए, ये आपके तत्सम कहला गए। यहां पर इसलिए था, संस्कृत इसीलिए आया हुआ था। और एक चीज और याद करना, अगर कभी कभी माइंड में ये आ जाए कि सर तत्सम की पहचान उतने अच्छे से नहीं हो पा रही है जितना अच्छा से मैं करना चाहता हूं, हो सकता है ऐसा कंडीशन, तो एक चीज याद रखना चाहिए कि आपको हमेशा याद रखना, आपको पढ़ते समय, आप सभी को पढ़ते समय थोड़ी सी कठिनाई होगी। जब थोड़ी सी कठिनाई, जैसे कृषक, ग्राम, चंद्र, ये वो चीजें, उत्साह, संस्कृत कहें, पढ़ने में आपको थोड़ी सी, आपको पढ़ते समय थोड़ी सी कठिनाई होगी, तो क्या कहलाएगी हमेशा हमेशा के लिए तत्सम कहलाती है। अब आ गए हैं हम लोग तद्भव पे। अब तद्भव को भी समझ लेते हैं और कुछ उदाहरण भी देंगे, ठीक ठीक से कुछ प्रैक्टिस करा देंगे, जिससे आपका क्वेश्चन ज्यादातर सही होने की संभावना रहेगी। कोई भी एग्जाम हो उसके लिए आप परेशान नहीं होंगे, ठीक है।
तद्भव शब्द की परिभाषा यहां पर दी गई है और परिभाषा क्या है जरा ध्यान से देखिएगा कि मूल भाषा संस्कृत के वे शब्द हैं, मूल भाषा संस्कृत के वे शब्द जिनकी हिंदी में हिंदी में परिवर्तन हो गया हो। हिंदी में क्या हुआ? परिवर्तन हो गया। कैसे, वो भी बताएंगे। उन्हें तद्भव कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? तद्भव शब्द कहते हैं। अब तद्भव में याद रखना है, इस तत् का मतलब हो तत् एवं योग। आपको बताना है इस तत् एवं आपको भय के योग से बना हुआ शब्द, जहां तत् का अर्थ है आपको उससे, ठीक है, और संस्कृत तथा आपको यहां पता होना चाहिए तथा भव का अर्थ है विकसित होता है, विकसित होता है। अतः तद्भव शब्द का शाब्दिक अर्थ उससे संस्कृत विकसित हुआ हो। हिंदी के सभी क्रिया शब्द तद्भव शब्द होते हैं। आपको इतना नहीं दिमाग लगाना था, सीधी सीधी यह बात यह कह रहा था कि संस्कृत के ही कुछ ऐसे शब्द थे जिसमें जरा सा परिवर्तन हो गया, वह आपके हिंदी में चला आया। क्या कहलाया? तद्भव कहलाया। इतना ही याद रखना था और इतना ही आपको माइंड में सेट भी करना है। जैसे कि अगर बात किया जाए, वहां पर आपने लिखा था चंद्र, तो यहां पर आप लिख सकते हैं आसानी से चांद लिख सकते हैं। अभी तद्भव की पहचान करना भी बताऊंगा आपको। अगर मेरी इच्छा है थोड़ी सी, जैसे कि आपसे कहा गया था कि कृषक, और उस कृषक की जब बात आई थी तो आपने कृषक को तत्सम के रूप में लिखा, तब आपने को कोई भी मना नहीं किया। लेकिन किसान अगर लिखना है तो, अगर मुझे किसान लिखना है तो मैं कहीं ना कहीं कृषक की जगह किसान लिखूंगा, क्योंकि मुझे तद्भव बनाना है। मेरी इच्छा है सर कि अगर मैं यहां पर कुछ और न लिख कर मैं यह आसान पूर्वक से लिख दूं, जैसे कि आपने यहां पर चांद और किसान और यहां तक की बात की जाए जैसे गोबर, छाता, गर्दन, कुछ भी आप कह सकते हैं, गोबर, छाता, ये गर्दन लिख लीजिए, गोबर, ठीक है, छाता भी लिख लीजिए, और साथ साथ में अगर गर्दन भी लिखना है तो लिख लीजिए, जरा सा दिक्कत नहीं है। ये वो चीजें हैं जो सभी तद्भव कहलाते हैं।
सरल तरीकों से भी बताएंगे। जैसे कि अगर मैं कुछ उदाहरण लूं, आप कहते हैं कि और सर कुछ लोग हैं क्या, एक चीज और, मैं कोयल अगर ले लिया तो कोई गलत नहीं किया, अगर मैं कोयल ले लिया तो कोई गलत नहीं किया, और अगर मैं तुरंग ले लिया सर तो कोई गलती नहीं किया मैंने। ये उचित थे जो तद्भव को ही दर्शा रहे थे और किसी को नहीं दर्शा रहे थे। सटीक और सही तरीका आपका यही हुआ कि संस्कृत के कुछ बिगड़े हुए हैं, हिंदी में बेचारे आ चुके हैं, मजबूरी नहीं है उनकी, आना पड़ा। क्या कहलाया? तद्भव। लेकिन आपको तद्भव की पहचान करने के लिए एक आपके लिए जुगाड़ बता देता हूं। तद्भव की पहचान करने के लिए आप लोगों को एक जुगाड़ बता देता हूं। इस जुगाड़ को काफी इंपॉर्टेंट करके आप अपने माइंड में सेट कर लेंगे, क्योंकि यह हमेशा के लिए आपका काम देगा। और यह जुगाड़ हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता, ये मैं आपको बता दे रहा हूं, लेकिन निन्यानवे, अट्ठानवे परसेंट में कमी भी नहीं करने देता। यह जुगाड़ जो होगा सर आपके पास हंड्रेड परसेंट, देखिए कोई चीज सही नहीं होती, और आपका यहां पर जुगाड़ जो है तद्भव की पहचान करने के लिए वह हंड्रेड परसेंट काम नहीं करेगा, लेकिन आपको इतना भी पता होना चाहिए कि अट्ठानवे में कमी भी नहीं करने देगा। कौन? आपका तद्भव की पहचान करनी है तो। तद्भव की पहचान सिर्फ बात यही है कि अगर मैं यहां पर लिखूं आसान शब्दों में पहचान, आप पहले ये देख लो, पहचान इसकी कुछ होती है, सरल रहता है, बोलने में सरल रहेगा। किसमें? आप सभी को पता होना चाहिए कि बोलने में सरल रहेगा या सरलता हो या सरल, बोलने में सरलता या सरल हो, क्या कहलाता है? हमेशा हमेशा तद्भव कहलाएगा। बोलने में सरलता, सरल हो, क्या कहलाएगा? तद्भव। ये चीज ऐसा है जैसे छाता, गोबर, गर्दन, किसान, चांद। लेकिन मैं जो यहां पर जुगाड़ बताने वाला हूं आप लोगों को, यह जुगाड़ कुछ बेहतर और कुछ नए तरीके से है। एग्जाम में प्रश्न ऐसे दिया जाता है ताकि बच्चा फंस जाए। मेरी बातों को थोड़ा सा ध्यान देंगे। ये जो आपके पास चंद्र होता है ना, चंद्र, ये चंद्र का मतलब चांद, और चांद से भैया आपको ये पता चल गया कि किसी के ऊपर चंद्र बिंदु लगा हुआ है।
किसी के भी ऊपर अगर चंद्र बिंदु लगा हुआ है तो मोस्टली चांसेस तो नहीं कह सकते, लेकिन अट्ठानवे परसेंट यह कह सकते हैं कि जो कहलाएगा तत्सम नहीं तद्भव कहलाएगा। जैसे किसी के ऊपर भी अगर आपके यहां चंद्रबिंदु लगा हुआ है तो यह चांस होता है कि अट्ठानवे परसेंट क्या कहलाएगा? तद्भव कहलाएगा। क्या कहलाएगा? तद्भव कहलाएगा। अब बात ये नहीं समझ में आती कि सर एग्जाम्पल के माध्यम से समझाएंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। बात सही है आपकी। अगर मैं यहां पर कहूं आपसे कि चांद लिखो तो आप चांद यहां पर लिखते हैं और चांद के ऊपर चंद्रबिंदी लग जाता है। अगर चंद्रबिंदी लगे तो तद्भव कहलाता है। दूसरी चीज, आपने गेहूं लिखा और गेहूं लगाते समय आपने चंद्रबिंदी का इस्तेमाल किया तो क्या लगा? चंद्रबिंदी लगा। ठीक है, बात सत्य है। आप ग्राम लिखते हैं, फिर उसे अगर तत्सम होता है, ग्राम तत्सम है, लेकिन गांव बनाना हो तो तो आप कहते हैं चंद्रबिंदी लगाना पड़ता है, तो जी चंद्रबिंदी लग जाता है, गांव बन जाता है। आप कहते हैं सर ऊंट में क्या होगा, तो ऊंट भी यहां पर लिख दीजिए चंद्रबिंदी लगा के। ऊंट आपका क्या कहलाता है? हमेशा हमेशा के लिए आप सभी को ऊंट क्या कहलाएगा? तद्भव कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर चंद्रबिंदी कहीं ना कहीं लगा हुआ है। तो ऐसी चीजों को आप डायरेक्टली पकड़ सकते हैं, किसी के ऊपर चंद्रबिंदी से लगा हुआ है तो यह अट्ठानवे परसेंट चांस होता है कि वह आपका तद्भव ही कहलाता है। बात पूर्णतः समझ में आ गई होगी, ये पूरा उम्मीद है। समझना है चीजों को, चलता है, चलना है उसी के हिसाब से, सीक्वेंस से आपको नोट्स बनाते हुए चलना है। ये नोट्स आपका आपके लिए रामबाण साबित होगा। इतना परिभाषा मत पढ़ो, सिर्फ जानते रहना, आपकी पहचान बस सरल रूप से हो जाएगी। अगर नहीं हुआ तो हिंदी परिवर्तन हो गया, हिंदी रूप में या फिर हिंदी में रूप परिवर्तन हो गया, तद्भव कहलाएगा। इतना ही ज्यादा दिमाग पे तो प्रेशर लेना नहीं था, आराम से चीजों को पढ़ना था। साफ साफ बातें थे, संस्कृत का शब्द रहेगा तत्सम कहलाएगा, हिंदी का सरल रूप लिखा हुआ है तद्भव कहलाएगा। ये वो कहानी है जो कहानी के माध्यम से आपको उतना नहीं पढ़ना है, डिटेल्स में लिखना है चीजों को। करना क्या है आपको अपने मन से और अपने तरीके से करना है। शॉर्ट नोट्स आपके पास होना चाहिए, छोटी सी, ताकि फटाफट रिवीजन करने का आपको चांस मिल जाए। आगे देखिएगा, अब बात यहां पर आ गई है कि तद्भव भी होता है और तत्सम भी होता है, ये सभी को पता है। उसके भी कुछ पहचानने के नियम कानून हैं, उसके माध्यम से भी आप सरलता या सरल रूपों से पहचान सकते हैं, बना सकते हैं। अगर मैं एक नंबर की बात करूं, यहां पर जैसे लिखा हुआ है तद्भव और तत्सम शब्दों को कैसे पहचानें, क्या ये कहीं छुपे रहते हैं क्या ऐसे कि भाई कि आ, मुझे आ जाओ पहचान जाओ, मैं पहचान आ गया, ऐसे तो नहीं है। पहचानने का भी कुछ तरीका है। यहां पर आप लोगों को दिया हुआ है एक नंबर बनके, एक नंबर बनके ये आ गया है और क्वेश्चन आपसे किया हुआ है कि जिस शब्द में इंपॉर्टेंट क्या है आपका ये है, क्या इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। जिस जिस शब्द में छ हो वह शब्द प्रायः तत्सम शब्द होगा। कहने का मतलब अगर तत्सम की पहचान करनी है, अगर आप सभी को तत्सम के बारे में जानना है तो ज्यादातर मोस्टली चांसेस यह हैं कि उसमें आपको छ मिलेगा, तत्सम शब्द होगा। तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बनाते समय अगर तत्सम है और आपको तद्भव भी बनाना है उसका, तो ये छ या तो ख बन जाता है, ख बन जाता है, या नहीं तो आप सभी का छ बन जाता है, छ में बदल जाता है। अगर छ ये दिया हुआ है और आपको ये सदैव तत्सम कहलाएंगे, लेकिन आपको इसका तद्भव बनाना है तो ये चीजें तद्भव बनाते समय अगर ऑप्शन में ऐसे दिखा तो छ काट दिया करो, क्योंकि जब तद्भव बनाना है आपको, तद्भव बनाना है तो तक ये एक ख बन जाएगा, या फिर ख नहीं बना तो छ जरूर बन जाएगा, छ से छाता वाला। ठीक है। अगर एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं यहां पर जैसे लिखकर, जैसे कि अगर बात करूं, मेरे दिल में है रक्षा, कहते हैं ना रक्षा मंत्री या खुद अपनी रक्षा करना। रक्षा को अगर आप सभी को तद्भव बनाना है तो आपको बताया गया है कि छ का की तो आपको ख बनेगा और की तो छ बनेगा, तो रक्षा के लिए राखी बन जाता है। ये क्या बन जाएगा? राखी बन जाएगा।
और अगर क्षेत्र कहीं लिखा है तो अगर कहीं क्षेत्र लिखा है तो क्षेत्र बन जाएगा, आपको पता है। और अगर थोड़ी सी बात की जाए कि और डिटेल्स में क्या हो सकता है, कहते हैं सर मुझे भिक्षा लेना है, मुझे सर मुझे भिक्षा लेना है। और भिक्षा के लिए आप क्या इस्तेमाल करते हैं, जरा सोच समझ के बताइएगा। आप कहते हैं भिक्षा लेना, ये आपका भिक्षा है, क्या ये भीख बन जाएगा क्या? कहीं कहना गलत नहीं है। भिक्षा के लिए क्योंकि आपका ख में परिवर्तनशील होना ही होना है सर उन्हें। और आपका भैया मेरा नाम है राम लखन, मेरा नाम है राम लखन, तो आपको पता होना चाहिए जब लक्ष्मण होता है, जब आप सभी के बीच में लक्ष्मण आए तो कहीं ना कहीं ये छ को ख में परिवर्तन करना है तो ये लखन बन जाएगा। बातें हमें अब ये नहीं लगता कि डाउट कहीं रहा होगा, क्योंकि आपको ये नियम पता चल गया। तत्सम शब्दों में आपको तत्सम शब्दों में दूसरा नियम कानून कह रहा है, कहीं ना कहीं ये दूसरा नियम कानून कह रहा है बेचारा कि तत्सम शब्दों में ये स्र जो लिखा हुआ है आसान पूर्वक, ये स्र वर्ण होता है जो तद्भव शब्दों में स, ये स से शरीफ भाई स बन जाता है, साधारण वाला स बन जाता है, उसमें परिवर्तन हो जाता है। कहीं भी अगर आपको ये स्र दिखे तो आप ये स लगा देना, तद्भव हो जाएगा। और अगर ये स्र कहीं दिख रहा है तो क्या कहलाएगा? तत्सम कहलाएगा। श्रृंगार कहते हैं कि मुझे श्रृंगार करना है, तो श्रृंगार मैं आपको लिख देता हूं श्रृंगार, और श्रृंगार लिखते ही अगर मैं इस श्रृंगार को ऐसे लिख दूं तो कोई कहना गलत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यह श्रृंगार अपने आप में तत्सम था, तद्भव बनेगी श्रृंगार का इस्तेमाल किया जाएगा। क्यों? स्र का परिवर्तनशील श्रृंगार में हुआ है कहीं ना कहीं, और श्रृंगार शुद्ध यही लिखा जाता है, स्र नहीं होता उसके साथ। आगे देखिए, जैसे कि अगर मैं आपसे कहूं कि अगर कुछ इच्छा, जिसे आप कहते हैं श्रृंग, आप अगर कहेंगे श्रृंग होता है जिसे आप सिंह कहते हैं, श्रृंग को आप सिंह के नाम से भी जानते हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी हो सकता है श्रृंग को सिंह लिखा जा सकता है। क्यों ये मैं नहीं कह रहा हूं, क्योंकि यह तद्भव से तत्सम, तत्सम से तद्भव बनाना है, वह नियम कह रहा है, उसी के तहत हम काम कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें एग्जाम में ऐसे पकड़ना है। आगे देखते हैं और कुछ एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है क्या, जैसे मेरी इच्छा दिल में, अगर मेरी इच्छा है दिल में शिक्षा, शिक्षा में ये अगर श आ गया, शिक्षा में अगर ये श आ गया तो आप इसे कह सकते हैं सिख कह सकते हैं। तो बड़ा स का कहीं कहीं बड़ा स का भी कहीं ना कहीं आपका ये बड़ा स का भी इस्तेमाल जाके इस स में निकल के आएगा। देखते हैं आगे का पॉइंट क्या है और आपका क्या नहीं है। परेशान नहीं होना है बच्चों, आपको आराम से पढ़ाई पढ़ना है, नोट्स आपका जबरदस्त तरीके से होना चाहिए। देखो बात करने का ना कोई मकसद नहीं निकलता कि फोकट का बात करूं, बिना मतलब की बातें बताऊं आपको। संबंधित हमें पढ़ाई से ही रिलेट करना है चीजों को और पढ़ते हुए चलना है, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है और इस कीमती समय को हम लोग इतने आसान से उसे नहीं जाने देंगे, उसका यूज करेंगे कहीं ना कहीं। ठीक है, आपको पता चल गया। यहां पर आएगा तीसरा नंबर पॉइंट, ये तीसरा नंबर बन के आया है। और तीसरे नंबर की अगर बात आई है तो यह क्या कह रहा है, तत्सम शब्दों में प्रयुक्त हुआ स, जो अभी स आपको दिखाया था, शिक्षा का स में परिवर्तन हुआ था, सिख हो गया था। तो ये आपको जो यहां पर स दिखाई दे रहा है, वर्ण शब्द के तद्भव रूप में इस स हो जाता है। तद्भव बनाते समय इस त का स का इस्तेमाल हो जाता है, जैसे कि बात किया है। बातें आपको समझ में आ रही होंगी, ये मैं सोचता हूं कि बड़ा स है और छोटा वाला स बनाना है तो कहीं ना कहीं तद्भव का काम करेगा। वही आपकी शिक्षा की कहानी अगर आप लेना चाहते हैं तो कोई कहना गलत नहीं होगा, लेकिन मैं यहां पर लेता हूं शुकर ले लेता हूं। कहते हैं शुकर, और शुकर के लिए आपको पता है सुअर का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि कहना गलत है, लेकिन लिखने में कोई कंजूसी नहीं करना है, सुअर यहां पर लिखा जा सकता है। और एग्जाम्पल की अगर आप बात करेंगे तो अगर इस साक को यहां पर लिख दूं, साक को लिख दूं तो ये साक अपने आप में तत्सम है सर, और साग ग बनाना है तो अपने आप में तद्भव है। साक और साग अपना परिवर्तनशील कर लिया।
कुछ और देखते हैं, आपकी प्रश्न संबंधित कुछ और है क्या? ठीक है, और कुछ उदाहरण ले लेते हैं। अगर मेरी इच्छा है, जिसे शुष्क कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं शुष्क कहते हैं, क्या इस शुष्क को सूखा लिखना गलत है क्या? इस सुख सुख को कहीं सुख सूखा लिखना गलत है क्या? कहते हैं शुष्क पड़ा हुआ है, पूरा शुष्क पड़ा हुआ है, पूरा सूखा पड़ा हुआ है। इस बड़े वाले श का छोटे वाले श में जैसे लाया तद्भव कहलाया। शुष्क मतलब सूखा हुआ। ठीक, एक एग्जाम्पल और आप अगर लेना चाहते हैं तो मैं अगर यहां पर ले लूं, जिसे कहते हैं शुंड। शुंड अगर मैं लिया और इसी को अगर आप शुंड लिखते हैं, शुंड लिखते हैं तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर चंद्रबिंदी लगाते हैं। शुंड अगर आप लिखते हैं और इस वाले शु को ऐसे बनाते हैं तो उसके ऊपर चंद्रबिंदी लग जाता है। और मेरा नियम कानून कहा था कि तद्भव बनाते समय हमेशा या तद्भव की पहचान करते हमेशा समय उसके ऊपर चंद्रबिंदी लगा रहता है। क्या इसके ऊपर लगा हुआ है क्या? हाँ, लगा हुआ है। तो हम ध्यानपूर्वक अपने इस चौथे नंबर को देखेंगे। चौथा नंबर क्या है और उसके बाद कुछ इसके एग्जाम्पल होंगे आगे, कुछ प्रैक्टिस आपकी करा दूंगा इतना अच्छे से जिसमें दिक्कत उतना आपको नहीं होगा। प्रैक्टिस भी करा दूंगा, पच्चीस पचास का प्रैक्टिस भी करा दूंगा ताकि आप उसे पहचानना सीख जाओ। हालांकि एक दो चीजें रिपीटेड हो सकती हैं और रिपीटेड का मतलब यह है चीजों को सिखाते हुए ले चलना है। तत्सम शब्दों में आपका ये जो षटकोर वाला श है, इस षटकोर वाले श का आपको प्रयोग होता है। इस षटकोर वाले श तत्सम में हमेशा इसका प्रयोग होता है। तत्सम में हमेशा इस षटकोर वाले का प्रयोग होता है। अगर ऐसा आपको षटकोर दिखा स, तो यह आप माइंड मत लगाइएगा कि यह तद्भव होगा, ये तत्सम ही कहलाएगा। जैसे जैसे कि अगर मैं आपसे यहां कहूं, कहते हैं पौष ले लो। पौष का मतलब सर्दियों के पहला महीना जो होता है उसे पौष कहा जाता है। विष्ठा ले लिया मैंने, विष्ठा ले लिया तो कहीं गलत नहीं लिया मैंने।
और एक चीज बताया था कि ऐसा षटकोर स दिखे हमेशा क्या कहलाता है, तत्सम कहलाता है। तो आप अगर यहां पर वाष्प लिख देंगे, वाष्प अगर लिख देंगे तो सर कोई गलत नहीं है। क्यों गलत नहीं है? क्योंकि आपका ये तत्सम ही कहलाएगा। ऐसा षटकोर का स दिखा तत्सम ही कहलाने वाला है और कुछ भी नहीं कहलाएगा। बातें अगर समझ में आई होंगी तो या आप कर सकते हैं जिसे मूसल कहते हैं, मूसल। चलिए भाई मूसल में भी यह ले लेते हैं, मूसल में भी ले लेते हैं। मूसल का मतलब ये होता है जैसे धान कूटने के लिए नहीं होता मूसल का, गांव में कहते हैं मूसर। तो ये है आपका मूसल। और मूसल में जो स लगता है कहीं ना कहीं षटकोर का लगता है। और आपको एग्जाम में दे दिया जाए कि मूसल में जरा पहचानो कौन सा तत्सम है, तो बता देना भैया तद्भव नहीं तत्सम ही होगा। बातें क्लियर हो चुकी होंगी तो फिर ले चलेंगे आपके पांचवें नंबर पर। पांचवा नियम कानून क्या है, जरा आराम से देखिएगा और आपका नोट्स बेहतर और जबरदस्त होना चाहिए। प्रैक्टिस करने के दौरान भी बताएंगे अच्छी चीजें, लेकिन आपको अभी यहां पर अच्छे से पढ़ाई पढ़ना है। तत्सम शब्दों में ये व जो लिखा हुआ है, कहने का मतलब जो ये व होता है वह वर्ड होता है जो उसके तद्भव रूप में ब बन जाता है। बातें क्लियर है क्योंकि आप आगे पढ़ चुके हो, ब में बदल जाती है। इस व का परिवर्तन अगर कहीं ऐसा व दिख जाए, अगर ऐसा कहीं व दिख जाए तो आप यह मान लीजिएगा कि अधिकांशतर चांसेस नहीं, यह चांस बन जाता है सदा के लिए कि तत्सम ही कहलाने वाला है। लेकिन ब अगर मिल गया तो तो आपका तद्भव कहलाएगा। कुछ रूप से आप इसे पहचान सकते हैं। अगर ये पहचानने का कुछ भाई तरीका है तो आपको पता ही है। जैसे कि मैं आप एग्जाम्पल वही है, अगर मैं वानर लिख दूं और आप कहेंगे कि सर मैं वानर के बाद परिवर्तन करना चाहता हूं, तो मैं बोल दूंगा बंदर लिख लो, फिर बंदर लिख लो, दिक्कत नहीं है क्योंकि व का ब में परिवर्तन होना। फिर अगर आपसे इच्छा है थोड़ी सी कि अगर मैं वणिक लिख दूं तो वणिक वणिक अगर आप लिख दें तो आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि वणिक का मतलब होता है, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि वणिक का यह एक तत्सम है, तद्भव बनाने के लिए बनिया बोलते हैं इसे। इसे क्या बोलते हैं? बनिया बोलते हैं।
बनिया बोलेंगे। एग्जाम में एक बार दो बार आया हुआ क्वेश्चन है कि वणिक ऐसा लगता है ना ये बनिया बनेगा नहीं बेचारा, लेकिन ये वणिक जो है ये अपने आप में तत्सम, बनिया अपने आप में तद्भव बनता है। बातें आप लोगों को क्लियर हैं? तो फिर एक दो एग्जाम्पल और लेकर आगे की तरफ चलेंगे। हाँ, एक चीज आपको बहुत पूछा जाता है, ये जो होता है वधू होता है, जो जो आपके बीच में वधू आता है, जिसे आप गांव में क्या कहते हैं, मेरी प्यारी सी बहू बेचारी। क्या आप लोग भी बोलते हैं? वधू अपने आप में यह व बन, बना हुआ है, और वह बना हुआ है तो कहीं ना कहीं यह क्या कहलाएगा, हमेशा हमेशा के लिए तत्सम। और बहु को जब हमें पहचानना है तो यह अपने आप में तद्भव बन जाएगा। व का ब में परिवर्तन यहां पर भी देखने को मिला। ठीक है, आगे और ऐसा आगे आप चलेंगे तो यहां पर नियम कुछ चेंज हो जाता है, जो आपका सिक्स नंबर का नियम बन जाता है, जिसकी सहायता से आसान हो जाता है चीजों को पकड़ना। दिया क्या रहता है, री से संबंधित कुछ जानकारी होती है, और यहां पर है आप लोगों के बीच में सिक्स नंबर का बन क्या है कि तत्सम शब्दों में आपको त्र, जो ये त्र दिया हुआ है, जो ये आप सभी को त्र दिया हुआ है और री का प्रयोग होता है, त्र के साथ किसका प्रयोग, री का प्रयोग होता है। क्या उदाहरण के माध्यम से समझ में आएगा क्या बात है? हाँ, उदाहरण के ही माध्यम से चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी, अच्छा हो जाएगा। देखते हैं क्या परिवर्तनशील हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अगर मैं आपसे कहूं कि यहां पर कहते हैं पितृ, पितृ कहते हैं आप अगर, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इन्हें पत्र कहते हैं तब भी क्या कहलाएंगे यह आपका। अब ये मत कहना सर ये परिवर्तन हो रहा है, परिवर्तन नहीं हो रहा है। कहने का मतलब अगर त्र दिख गया और कहीं अगर री दिखा हुआ है तब भी क्या कहलाता है, तत्सम कहलाता है, तद्भव नहीं कहलाता। अगर आंख से कहीं त्र और री दिख गया तद्भव ही कहलाएगा। बात क्लियर होगी। जैसे पत्र लिख दिया, नृत्य लिख दिया, अगर मेरी इच्छा है तो मैं नृत्य नाच वाली जो होती है, नृत्य होता है नाच के लिए, इसको भी लिख दिया। अगर राजपुत्र लिखना है, राजपुत्र, तो ये भी कहीं न कहीं आपका त्र लग के आया हुआ है। और अगर री और अगर त्र दिख जाए आपस में तब भी क्या कहलाते हैं, वो चीजें तत्सम के ही रूप में आ जाता है।
क्या बन जाता है? तत्सम के रूप में यह बन जाता है। डाउट पूरा क्लियर हो चुका होगा। अब हम कुछ निकाले हैं निष्कर्ष। अब निष्कर्ष ये है कि अगर आपको एक लाइन दिख रहा है यहां पर बना देता हूं फटाक से, कहीं भी अगर आपको, जैसे कि मैंने अभी बात किया, छ दिखे, त्र दिखे, स्र अगर गलती से आ जाए, अगर री गलती से आ जाए, या फिर वह गलती से आया हुआ है, तो आप इन्हें क्या नामकरण किए थे? अधिकांशतर यह चांसेस हो गया था कि यह अपने आप में जो बनेगा कहीं ना कहीं यह तत्सम बन जाएगा। यह अपने आप में क्या बन जाता है? तत्सम बन जाता है। लेकिन बस अपना एक इकलौता चंद्रबिंदी वाला जो कहानी होता है, ये आपको अगर कहीं दिख जाता है ऐसे, तो आपके किसी के ऊपर चंद्रबिंदी लग जाए तो बताया था अट्ठानवे परसेंट चांसेस होते हैं कि वह तद्भव कहलाता है। तो आपको रटना नहीं है, चीजों को समझते हुए चलना था। हालांकि आपको कंसेप्ट अपने ध्यान रखना है, जो चीजों को मैं बताया हूं पीछे। प्रैक्टिस आपकी अच्छी हो जाएगी तो आपको अधिकांशतर मिलेगा, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आप कर ले हुए अच्छे से कर जाओगे। अब यहां पर आपको ये पता चल गया, तो हम चलेंगे अपनी प्रैक्टिस की तरफ। जरा प्रैक्टिस करवा देते हैं आप सभी का, बेस्ट हो जाए, बढ़िया हो जाए। यहां पर है क्या अच्छा है ये, जैसे कि आपको यहां पर एक नंबर दिखा हुआ है और एक नंबर पे क्या दर्शाया गया है, प्रैक्टिस कर लीजिए, आपको लिए आपके लिए बेस्ट होगा। आम्र के लिए एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, मैं इसलिए इसको क्या करता हूं, एक इंपॉर्टेंट का नाम देता हूं, सभी वाले को नाम देता हूं यहां से आपको जो यहां तक लिखा हुआ है। आम्र के लिए आप इसे आम आम कहते हैं। आम क्या है? अपने आप में यह बन जाता है, तद्भव होता है। और फिर आपका ये क्या है सर? ये आपका कहीं ना कहीं तत्सम है। अब लड़ाई दोनों में लड़ना है तो बेस्ट तरीके से लड़ा जाए। अब कहते हैं बड़ा मुझे जानकर ना ये चीज को देखकर ना बड़ा आश्चर्यचकित हो चुका हूं। तद्भव बनाना है तो अचरज हुआ है, क्या कहलाएगा? तद्भव, तत्सम तद्भव। यहां पर यह भी आपको पता चला। कहते हैं आपकी आंख बड़ी सुनहरा, बड़ी अच्छी लग रही है, तो कहते हैं अच्छी लग रही है, अच्छी लग रही है तो क्या होता? आंख के लिए होता है, अक्षी का आंख के लिए होता है। ये आपका अक्षी और छ का परिवर्तन कहीं ना कहीं सिखाया था कि ख में कर लेते हैं, तो ये आपका आंख बन जाता है।
और अगर आप यहां देखेंगे कि अमूल्य होता है, कहते हैं अमूल्य है भैया, अमूल्य है। कोई चीज मूल्य होता है और किसी किसी का अमूल्य होता है, तो अमूल्य है तो वह कहीं ना कहीं आपका अमूल हो जाता है तद्भव बनाते समय। कहते हैं वहां पर कि बहुत आग लगा हुआ है, तत्सम में जरा बोल के दिखाओ, संस्कृत के दृष्टिकोण से दिखाओ, तो अग्नि है तो वह क्या है, आग है। ये क्या है, फिर अपने आप में बन जाता है। कहते हैं बहुत ही अंधेरा है, जरा संभल के चलना, पैर बड़े अच्छे से रखना, तो अंधकार भी कहीं ना कहीं रहा होगा। ये अंधकार है और अंधेरा है। और मैं आप लोगों को सिखाया था किसी के ऊपर चंद्रबिंदी लग जाए तो क्या कहलाता है, तद्भव कहलाता है। और कितने परसेंट बताया था, ये भी बताया था अट्ठानवे परसेंट चांस होता है कि वह तद्भव कहलाएगा। क्या इसके ऊपर लगा है क्या? जी लगा हुआ था। अगमय है, कहते हैं बड़ा अगमय आदमी है और आलस हो गया है, तो ये अगमय कहीं ना कहीं आलस को ही दर्शा रहा है। अब यहां है आपके सामने अकस्मात, मतलब अचानक। अचानक क्या है, अपने आप में एक तद्भव है। आलस के लिए आपको बताया था, आपको आगमय के लिए आलस कहिए या आलस्य के लिए आलस कहिए, फर्क नहीं है। अश्रु इंपॉर्टेंट भी होता है, एग्जाम में पूछा जाता है। अश्रु क्या है? अश्रु आपके आंसू के लिए होता है। बड़ी ही अश्रु निकल रही है, बड़ा ही दर्द है, आंसू निकल रहा है और कहीं ना कहीं आंसू के ऊपर चंद्रबिंदी लगा हुआ है। और मैं बताया था जब लग जाएगा तो क्या कहलाएगा, हमेशा हमेशा तद्भव कहलाता है। किसी के ऊपर अक्षर है, अक्षरा है, ये अक्षर के लिए अक्षरा नहीं होता, आपको पता होना चाहिए अक्षर के लिए अक्षर के लिए अक्षर के लिए अक्षर होता है, ठीक है। अक्षर के लिए अक्षर होता है कि उसकी छ का परिवर्तन, छ का परिवर्तन छ छाता में परिवर्तन बताया था कि छछती का परिवर्तन छ वाले में होता है नियम में। अंग रखा, यह है अंग रखा मतलब अंगरक्षक है, अंग रखा अंगरक्षक को दर्शाएगा। यहां पर बातें क्लियर हुई होंगी, ये प्रैक्टिस के लिए आपके था और आपकी प्रैक्टिस और आगे अच्छे तरीके से कराता हूं। ये देखिए कुछ होता है, जैसे मुझे आप पे ना बहुत ही आश्रय है, मैं आपके ही आश्रय हूं या आप मेरे आश्रय हैं, तो कहना कोई गलत नहीं होगा। आसरा जो होता है ये तद्भव बन जाता है। है ऑप्शन में जी, यहां पर दिया हुआ था। अब ये आशीष में बताया था, जब ये वाला स लगता है तो ये स दोनों के दोनों, चाहे षटकोर का हो चाहे बड़ा वाला स लिखा हो, ये दोनों छोटे वाले स में परिवर्तन हो जाते हैं, इसलिए हम कहेंगे आशीष हो जाएगा वहां। अब यहां पर भी आशीष अशीति था तो अस्सी था, अशीत के लिए अमृत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। अमृत के लिए अमी होता है, न कि अमी के लिए अमृत होता है। कुछ बच्चे कंफ्यूजन रहते हैं, इसलिए आप इन्हें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नाम दे दीजिएगा। हालांकि इंपॉर्टेंट सभी हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इसे जानते रहिए, आप इन्हें परिवर्तन करना जानते रहिए। एग्जाम में फंसाता है, लोग कहते हैं ये है तत्सम, नहीं, ये है तत्सम, ये है तद्भव। और पढ़ने में जरा सा दिक्कत, अमृत और अमी सरल हुआ तो ये भी बताया था। अंध के लिए आपका क्या होता है, अंधा होता है, क्यों? चंद्रबिंदी लग जाए, क्या कहलाता है, हमेशा तद्भव कहलाता है। अर्ध का मतलब है आधा, अर्ध कोई चीज है एक बटा दो है तो भैया आधा ही कहलाएगा। अर्ध मतलब तत्सम, आधा का मतलब तद्भव। अब ये अन्य है, अत्र नहीं अन्य है। अन्य का मतलब होता है कोई चीज अनाज, जैसे मैं कहूं कि यार अन्य बर्बाद मत करो, अन्य को कहीं बर्बाद मत करो, तो अन्य जो हुआ अनाज के लिए उपयोग हुआ, तो ये अन्य अनाज होता है। अक्ष के लिए अक्ष के लिए बताया था, ख में परिवर्तन हो जाएगा। अक्षवाट के लिए अखाड़ा होता है, अखाड़ा करेक्ट हो जाएगा। अंगुष्ठ के लिए अंगूठा होता है, कहते हैं लो अंगुष्ठ दिखा दिया, अंगूठा आपको दिखा दिया। अक्षोट के लिए आपको बताया अखरोट हो जाएगा। और यहाँ अटालिका के लिए अटारी होता है, ये पता होना चाहिए। यहाँ अष्टाध्याय, यहाँ अष्टादश है, अष्टादश। तो सिंपल में पढ़ना है तो अठारह, क्योंकि बताया था सरल रूप ही तद्भव कहलाता है, अष्टादश। और इसमें ये स दिखा तो जाहिर सी बात है तत्सम ही कहलाएगा, और ये स दिखा तब भी तत्सम कहलाएगा। और हमें तो साधारण रूप से चाहिए, सरल चाहिए, तो हमारा क्या कहलाएगा, अठारह कहलाएगा। कहते हैं अठारह पुराण है। अगणित के लिए आपको अनगिनत का याद होना चाहिए। अर्ध के लिए अर्ध है ना, अर्ध के लिए अ आधद, अर्ध के लिए अर्ध के लिए आज होता है। अमलिका ये आपके दिया है, इमली बेचारी होती है। यहाँ अमावस्या है, अमावस होता है। ये अर्पण के लिए आपको कहते हैं अर्पण है, अर्पण है। ये अर्पण जो होता है ये तद्भव बन जाता है। अनत्र के अनत होता है। अनार के लिए अनाड़ी बाबू कहते हैं, अनारे बाबू, अनाड़ी बाबू।
अज्ञान के लिए आपका अजान होता है, ये चीज पता होनी चाहिए। साथ साथ अज्ञान के लिए अजान ये भी है आपको। आदित्यवार के लिए इतवार, आदित्यवार के लिए आपको इतवार कहते हैं, ये पता होना। आम्रचूर्ण के लिए आमचूर, आमचूर, ये आम्रचूर्ण होता है। और चूर्ण का मतलब चूर होता है केवल। और आम लक मतलब आंवला, आमलक है कहीं न कहीं आंवला है, और आंवला में अगर चंद्रबिंदी लगा हुआ है तो क्या कहलाता है, मैं बताया था आप लोगों को, तद्भव ही कहलाता है। प्रैक्टिस आपके लिए जरूरी है। आर्य के लिए क्या है? आर्य के लिए आरज है। आश्रय के लिए कहा था आसरा लगाया जाता है। आश्विन के लिए आसोज होता है। साथ साथ नजर मिलाएंगे तो अंत कथा के लिए अंतर कथा कहते हैं, ये आपको पता। अब ज्यादा अच्छा क्या है? अग्र, अग्र भाग और एक पश्च भाग। पश्च का मतलब पीछे, अग्र का मतलब आगे की तरफ। क्या होगा? आगे। अब ये आपका फिर से यहां पर अच्छा बन जाता है। अस्थि के लिए पूछ लेता है, अस्तित्व के लिए बता दो, तो आपको करना नहीं है। हड्डी, हड्डी है ना, यह हड्डी, यही है हड्डी। और आपका आद्रक के लिए कहीं ना कहीं अच्छा प्रश्न बना देता है, आद्रक होता है, आद्रक के लिए अदरक का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहां पर है थोड़ा सा और अच्छा है। अब ये है काक, काक मतलब कौवा काटने के लिए। काक का आपका तत्सम होगा। तद्भव बनाना है तो आपको काक कहीं ना कहीं याद रखना पड़ेगा। अब यहां पर कपोल नहीं होता, आपके माइंड में आ जाएगा कि सर यहां पर कपोल होता है क्या? सर ऐसा नहीं है, यहां पर जो होगा वह आपके सामने ही रहेगा। यह कपोत होता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट भी बन जाता है एग्जाम के दृष्टिकोण से। क्यों बन जाता है? कपोत के लिए कबूतर बोला जाता है, बात सही है। अब ये कदली है, कदली के लिए कुछ सोचता नहीं बेचारा, कहते हैं कदली ले लो, केला ले लो, तो कदली और कहीं ना कहीं ये केला अपने आप में कदली तत्सम बन जाता है, केला तद्भव बनता है। और ये एग्जाम में अधिकांशतः रखा जाता है क्योंकि कदली का मतलब केला, ये तो किसी को लगेगा ही नहीं, ऑप्शन गलत लगेगा, राइट ऑप्शन होता है। कपाट के लिए किवाड़, किट के लिए कीड़ा होता है, कूप के लिए कुआं होता है, सभी को पता है। कूप मंडुक कुआं वाला याद रहता है, चंद्रबिंदी लगा हुआ है, तद्भव कहलाएगा। कोकिल के लिए कोयल होता है, ये कोकिल है और ये कोयल है। कर्ण के लिए आपका कान होता है, ये पता होना चाहिए। कृषक के लिए बताया था सर ये किसान होता है। कुंभकार, ये अच्छा क्वेश्चन बनता है, इसके लिए कुम्हार होता है, जो आपके ये बर्तन वगैरह बनाते हैं आपके कुम्हार, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले। कुम्हार का तद्भव रूप बताइए तो कह देना कुम्हार।
कटु का मतलब कड़वा और कुक्षी का मतलब कोख होता है, क्योंकि छ का परिवर्तन कहीं ना कहीं ख में आप सीखे हुए हैं। क्लेश आपके सामने है और इस क्लेश जो देखिएगा, क्लेश क्लेश क्लेश, क्लेश को पढ़ने में आपको थोड़ी सी क्लेश कहना पड़ा, संस्कृत के दृष्टिकोण से देखना पड़ा। और यही नियम कहा था कि जब आपके ज्यों का त्यों लिखे जाएं या बोले जाएं तत्सम कहलाएगा, तद्भव बनाना है तो क्लेश कहा जाता है। अब ये इस काष्ठ का काठ होता है, कृष्ण के लिए आप क्या कहते हैं, किशन कह देते हैं। यहां पर कृष्ण के लिए कोख होता है, कृतक के लिए कचहरी होता है। अब यहां पर अच्छा बन तो ये जाता है कि जो यहां पर ये कर्पूर दिया हुआ है मान्यवर, इसका कपूर होता है। अब यहां पर करवट के लिए केवट होता है, किरण के लिए किरण होता है, सिंपल। और कज्जल के लिए काजल होते हैं। तो उन्हें काजल ऐसी लगाई कि दिन में रात हो गया, तो कहीं नहीं कज्जल काजल बन जाती है उस टाइम। ठीक। अब कातर के लिए कहते हैं बड़ा कातर इंसान है यार, अब तो ये कायर है एकदम, कुछ होगा ही नहीं इससे, कातर है एकदम, कायर है। तत्सम तद्भव क्या कहलाएंगे। कुठार के लिए कुल्हाड़ा और कटु के लिए केवट होता है। और यहां पर है किंचित के लिए कुछ, कुछ के लिए आपको दो तीन चीजें रिपीट मिलेंगी इसमें, आपको इसमें दो तीन से नहीं पांच सात चीजें से रिपीट मिलेंगी, प्रैक्टिस के लिए रिपीट डाली गई है। ये मत कहना सर गलत हो गया है, नहीं, रिपीट के लिए गया है, इंपॉर्टेंट है, अच्छे हैं इसलिए रिपीट है। आपको कुछ के लिए जैसे कोख होता है इंपॉर्टेंट मैं बताया था, करपट के लिए कपड़ा और कटवा के लिए काट होता है। लेकिन हम बात करेंगे यहां पर गृह के लिए तो क्या घर जी। और जैसे ही आपका स्टार्ट हुआ था तत्सम, तो मैं ग्राम को एक आपके जैसे या उदाहरण के तौर पर लिया था और ये भी बताया था किसी के ऊपर चंद्रबिंदी लग जाता है तो तद्भव का काम करता है, तो कहीं ना कहीं ये चंद्रबिंदी लगा हुआ है तो क्या कहलाएगा, हमेशा हमेशा के लिए तद्भव ही कहलाएगा। और देखिएगा गर्दभ के लिए गधा होता है, गर्दभ है गधा है, काफी अच्छा है। अब यहां पर है ग्रीष्म है, कहीं ना कहीं गर्मी आ जाएगी। और ग्राहक के लिए गाहक कहते हैं। और गौ माता है भैया, गाय माता है, ये भी कहना कहीं गलत नहीं होता। और गर्जर के लिए गाज होता है, ग्रंथि के लिए गांठ होता है, क्यों, चंद्रबिंदी लगा हुआ है।
कभी परेशान नहीं होना एग्जाम में, चंद्रबिंदी लगा हुआ है, सोच समझ के उत्तर दे के आ सकते हो। अब यहां पर है गोधूम। अब गोधूम आपका अच्छा है और क्या बना हुआ है, गेहूं बना हुआ है। क्या इसके ऊपर चंद्रबिंदी लगा हुआ है, क्या जी लगा हुआ है, तद्भव ही कहलाता है। केवट के लिए केवट बता चुका हूं, किरण के लिए किरण, कज्जल के लिए काजल का भी इस्तेमाल हो चुका है, कातर के लिए काया भी हो चुका है, कुठार के कुल्हाड़, कटु कड़वा, किंचित कुछ, कुछ कुलको, करपट कड़वा या कठवा काट, गृह के लिए घर का भी प्रयोग हमने कहीं ना कहीं अपना देखा हुआ है। कुछ चीजें रिपीट थी समझाने के लिए, प्रैक्टिस है आपकी, चीजों को सीख लेंगे तो ज्यादा बेटर है। यहां पर है ग्राम, फिर से देखिएगा आपके सामने आया है ग्राम। ऐसा मत नहीं है कि ये दो बार आ गया है, ऐसा नहीं, इसको दो बार लाना पड़ा। सीखो आप, टाइम है अभी सीखने का, तो ये दिन निकल जाएगा, समय निकल जाएगा, तो चीजें बर्बाद हो जाएंगी। आप सीख लेंगे तो आपके काम का होगा। ग्राम के लिए बताया गांव, गर्दभ के लिए गधा, ग्रीष्म के लिए गर्मी, ग्राहक के लिए ग्राहक, गौ के लिए गाय, गर्जर के लिए गाजर बता चुका हूं। ग्रंथि के लिए आपको बताया गांठ, चंद्रबिंदी लगा हुआ था। गोधूम बताया था गेहूं, गेहूं चंद्रबिंदी लगा हुआ है इसके ऊपर, और साथ में चांद के ऊपर भी लगा हुआ है, चंद्र से चांद हो गया। चर्म के लिए आपका चमड़ा यहां से आया, चूर्ण के लिए चूरन बेचारा निकल गया। ये चीजें आपको पता है। आगे देखते हैं फिर। अब छत्र का मतलब छाया, छात्र का मतलब छत्र का मतलब छाता, और यहां पर चतुर्विश का चौबीस, आपका चतुष्कोण मतलब चौकोर, चतुष्पद मतलब चौपाया, चक्रवाक का मतलब चकवा, या आप कहेंगे चौवर्ण का मतलब चौवर्ण का मतलब चबाना, चर्मकार का मतलब चमार। कोई कहना गलत नहीं है सर, है आपका एग्जाम में बेचारा बनता है प्रश्न। और यहां पर है चंचू, चोंच मारेगा चोंच, और चतुर्थ के लिए चौथा का इस्तेमाल किया जाता है। चैत होता है और ये चैत्र होता है, ध्यान देना। चंद्रिका के लिए चांदनी, और चांदनी क्यों सही हो गया? क्योंकि उसके ऊपर चंद्रबिंदी लगा हुआ है, और क्या लगेगा चंद्रबिंदी, तद्भव कला। चित्रकार का चितेरा, ये आप देखेंगे। फिर आपके पास बन जाएगा चिक्कड़, चिकना, जिह्वा। जिह्वा के आधार पर, जीभ के आधार पर, तो जिह्वा को कहीं ना कहीं जीभ कहा जाता है। ज्येष्ठ के लिए जेठ का इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी एग्जाम हो क्वेश्चन में आता ही आता है। जमाता जमाई है, ज्योति ज्योत है, जन्म जन्म है। जन्म के लिए आपको जन्म याद होना चाहिए, जंधा के लिए जांद होना चाहिए, जीर्ण के लिए झीना होना चाहिए, तैल के लिए तेल होना चाहिए। कुछ पता हो या ना पता हो, लेकिन तैल के लिए तेल पता होना चाहिए।
चिड़ के लिए तिनका, ताम्र के लिए तांबा, तांबा, तांबा के ऊपर क्या लगा है? चंद्रबिंदी लगा हुआ है। यहां पर तिथिवार मतलब त्योहार है, साथ साथ यहां पर तांबुल दिया है तमोली, तगाड़ तालाब, त्वरित तुरंत, तपस्वी तपसी, अच्छा है। दुर्वादु दीपावली दिवाली होना चाहिए। कभी कभी ये लगता है तत्सम, ये तद्भव है। दूध के लिए दुग्ध होता है, दंत के लिए दांत का इसका इस्तेमाल करते हैं, द्वीप के लिए दिया, दीप का मतलब दिया जला देना, कहते हैं दीप जरा जला दो, लेट हो रही है तो दिया जला दो। दही, दधी, दधी के लिए दही होता है, अच्छा है। देवदही है, दिशांतर दिशावर है, ये आपको पता होना चाहिए। ये वो चीज है जो सभी आपको बेहतर रूप से पता होना चाहिए। बातें क्लियर हो चुकी होंगी तो अच्छी बात है सर, ठीक है। आगे देख लेते हैं। और आपका दैत्र के लिए आपका दोहिता होता है, दंतवाद के लिए दतुन होता है, ये याद कर लेना। दंड के लिए दंडा होता है, दासों के लिए बारह होता है, दांतों के। और यहां पर देखेंगे आपके द्विगुणा के लिए दुई गुना, दृष्टा के लिए दाढ़। फिर अच्छे क्वेश्चन को देखिए, दक्षिण दाहिना, तो ये कहें दंश डंका, द्विप दुपट्टा, द्विपट दुपट्टा, दुर्बल दुर्बला, ये वो चीजें हैं जो आपको पता होना चाहिए। आपको आराम से समझ में आ गया होगा, आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। तत्सम संस्कृत है, तद्भव आपका हिंदी है। मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में, उसमें और देखते हैं क्या तत्सम और क्या तद्भव के अलावा कुछ भी है नया। मिलेंगे वाले अगली वाली क्लास में, होते हैं अलविदा दोस्त, तब तक के लिए जय हिंद।